भारत का राजपत्र the gazette of India, कार्मिक, लोक शिकायत और पेंशन मंत्रालय के कार्मिक और प्रशिक्षण विभाग यानी DOPT ने एक अधिसूचना या नोटिफिकेशन जारी किया है। यह अधिसूचना 18 जून 2024 को जारी किया गया है। आइए देखते हैं कि इस अधिसूचना में क्या लिखा है। इसमें सबसे पहले लिखा हुआ है कि राष्ट्रपति ने संविधान के अनुच्छेद 309 के द्वारा शक्तियों का प्रयोग करते हुए केंद्रीय सिविल सेवा अवकाश नियम 1972 में संशोधन करके कुछ नए नियम ऐड किए हैं। एक एक करके देखते हैं कि क्या क्या नियम ऐड किए गए हैं। सबसे पहले इसमें लिखा है कि इस नियम को शॉर्ट में central civil services leave amendment rules 2024 कहा जाएगा और यह नियम उसी दिन से जारी होंगे जिस दिन से यह अधिसूचना यानी कि नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। तो ये नियम 18 जून 2024 से लागू हो गए हैं क्योंकि यह अधिसूचना उसी दिन जारी की गई थी। माननीय राष्ट्रपति ने CCS leave rule 1972 के रूल 43 के सब रूल 5 के बाद सब रूल 6 में एक नया नियम ऐड किया है। यह रूल महिला कर्मचारियों के maternity leave यानी मातृत्व अवकाश से रिलेटेड है। सबसे पहले हम यह जान लेते हैं कि आज के बदलते दौर में बहुत सी महिलाओं को प्रेगनेंसी में समस्या होती है, इसके लिए वह सरोगेसी का सहारा लेती है। तो इस नियम में यही बताया गया है कि जो महिला सरोगेसी के सहायता से मां बनती है उसे भी 180 दिन का मातृत्व अवकाश दिया जा सकता है, लेकिन उसके 2 से कम जीवित बच्चे होने चाहिए। इसके अलावा इस नियम में यह भी लिखा है कि यदि सरोगेट मदर भी सरकारी सेवक है तो उसे भी 180 दिन का मातृत्व अवकाश दिया जा सकता है। अर्थात सरोगेट मदर जो बच्चे को जन्म दे रही है और इंटेंडेड मदर जिसका कि वह बच्चा है, यदि दोनों सरकारी सेवक है तो दोनों को मातृत्व अवकाश दिया जा सकता है। लेकिन इंटेंडेड मदर के लिए यह कंडीशन है कि उसके पहले से 2 जीवित बच्चे नहीं होने चाहिए। इसमें आगे दिया है कि यदि इंटेंडेड पिता भी सरकारी सेवा में है तो सरोगेसी के केस में पिता को भी 15 दिन का पितृत्व अवकाश दिया जा सकेगा, लेकिन यह अवकाश बच्चे के जन्म की तारीख से 6 महीने की अवधि के भीतर ही लिया जा सकता है। इसी प्रकार CCS leave rules 1972 के नियम 43 ग के उपनियम 7 के बाद एक नया नियम 8 ऐड किया गया है। इसमें दिया गया है कि सरोगेसी के केस में अधिष्ठाता माता यानी कि इंटेंडेड मदर को बच्चे की देखभाल के लिए child care leave भी दी जा सकती है, लेकिन शर्त यही है कि उस महिला के पहले से 2 जीवित बच्चे नहीं होने चाहिए। यह अधिसूचना अपर सचिव मनोज कुमार द्विवेदी के द्वारा जारी की गई है। इस पत्र का हिंदी और इंग्लिश वर्जन आपके सामने स्क्रीन पर है।